आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, the given question is a man invested rupees X at 15% per annum at simple interest for 4 years and rupees 1.35 X at 18% per annum at simple interest for 3 years. If total interest received by man is rupees 15,948, then find the value of 3.12x. And the options are, first is 50,544, second is 42,764, third is 32,580 and last option is 37,444. तो यहाँ पे हमें सिंपल इंटरेस्ट की बात की हुई है, तो SI का फॉर्मूला क्या होता है? SI is equals to principal into rate into time divided by 100। तो ये फॉर्मूला लगा देते हैं दोनों के लिए। तो पहले कंडीशन में रुपीज एक्स के ऊपर 15% का लग रहा है, कितने टाइम के लिए? 4 टाइम के लिए, डिवाइडेड बाई 100 प्लस दूसरी कंडीशन में 1.35x के लिए लग रहा है, कितने परसेंट? 18%, कितने टाइम के लिए? 3 इयर्स के लिए, डिवाइडेड बाई 100। तो टोटल इंटरेस्ट आ जाएगा हमारे पास, वो कितना है? 15948। अब सिंपली हमें मल्टीप्लाई करना है और आगे सॉल्व करना है। तो पहले इसको मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट टर्म को, तो कितना हो जाएगा? 60 divided by 100 x plus 1.35 x को 18 इंटू थ्री फिफ्टी फोर हो जाएगा, 54 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? 72.9 एक्स प्लस ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? वन थर्टी, वन पॉइंट थ्री फाइव, और ये कितनी हो जाएगी? ये डिवाइडेड बाई 100 था ही, और इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू, हाँ सॉरी, पहले हम क्या करते हैं, हाँ ये हमने x की टर्म इधर मल्टीप्लाई कर ली, इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, यहाँ पे प्लस का साइन नहीं आएगा, ये x की टर्म थी पूरी, तो इक्वल्स टू कितना हो जाएगा? इक्वल्स टू हो जाएगा 15948। ठीक है, अब 100 को उस साइड ले आते हैं, तो इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? 132.9 x is equals to 15948। 100 को इस साइड ले आए तो दो जीरो आ जाएगी। यहाँ से अगर x के लिए सॉल्व करेंगे तो कितनी आ जाएगी? x की वैल्यू आ जाएगी 12,000 रुपीज। तो x की वैल्यू इतनी आ गई। हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है? 3.12x। सो 3.12x is equals to 3.12 into 12,000। ये वैल्यू हो जाएगी हमारे पास रुपीज 37,440। तो आंसर क्या हो गया? Option D.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।